सरस्वती पूजा मेकप लुक के वीडियो में मैंने ये वाला हैस्टाइल क्रियेट किया था तो आज उसी का टुटोरियल में शेयर करूंगी इस हैस्टाइल को क्रियेट करना बहुत ही एजी है आप अगर बिगिनर्स हो तो भी आप एजीली कर सकते हो और अभी तो वेडिंग सेजन भी चल रहा है न तो आप इस हैस्टाइल को क्रियेट करके को वी वी वेडिंग इंविटेशन को भी अटेइन कर सकते हो so now let's see how to create this हैस्टाइल तो इसको क्रियेट करना बहुत ईजी है जैसे कि मैंने पहले बताई तो सबसे पहले आपको अपने hairs को tangles free कर लेनी है दिन उसके बाद यहाँ से side से आपको partition करनी है मतलब side से लेके middle तक आपको एक 13 मांग निकलना है दिन उसके बाद जिस side में hair थोड़ा सा कम है उसे side से थोड़ा सा hair segment लेके इसको ऐसे उपर की तरह बब twist करना है और twist करने के बाद इसको secure करने के लिए bobby pin का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ दिन अगेन एक दूसरा bobby pin से मैं इस twisted segment को secure कर लूँगी नाव दिस इस ताइम तो accessorize your hair तो मैं यहाँ पे एक artificial flower इस्तेमाल कर रही हूँ और मेरे flower के पीछे ना already एक U-pin attached है बट अगर आप एक real flower यूज़ करना चाहते हो दिन उसके अंदर आपको एक U-pin insert करने ना है और बस हो जाएगा meanwhile my hairstyle is almost done अभी मैं उस side partition को middle partition में convert कर रही हूँ and that's it तो देखा बहुत easy है इस hairstyle को बनाना अगर आप इस hairstyle को recreate कर रहे हो दिन don't forget to send me your picture आप मुझे instagram में अपनी picture भीज सकते हो my instagram handle is at the rate joita.official and यही same hairstyle को मैंने सारी के साथ बनाई थी लेकिन अगर आप चाहते हो तो आप gown या फिल लहेंगा के साथ भी इसको बना सकते हो now this is it for today's video guys and I will see you in my next video तब तक के लिए stay happy, stay blessed and most importantly stay safe love you and bye bye